बागवन भाई नमस्कार तो आज हम स्टोन सूट वाले इस ब्लॉक में है जहां पर प्लम और परसीमन जो है वह इस ब्लॉक में लगाए गए है तो अभी यह वाला जो साइड है इस साइड उपर प्लम लगे हुए और प्लंद के पृत्ँं कि प्रूनिंग हम करें अल Intock Cum 2023 के प्रूनिंग अगर फूतिंग प्लाइण है थी प्लांठ की प्रूनिंग जो है अगर के प्लांट जो है में और उस को आ जया जाए तो असकुपट प्लाउड की ब्रूनिंग यह उस्से नेससे क्या होगा कि एक-टो आ प्रूनिंग करते हैं उसके पीछे हम ये उदेशे लेकर के चलते हैं कि पौधे के अंदर कोई टहनी आपस में टक्रा नहीं रही हो और अंदर सनलाइट पेनेट्रेशन जो है वो खूब हो और अगर कोई डिजीज या वांड़ीड कोई ब्रांच हमें दिख रही है तो उसको हम जो है पूदा पर नहीं आता हो जब पौदा फूटिंग पर आता है तो फिर एक चीज उसके साथ और जूड जाती है और वह है फ्लावर थिनिंग तो यह जो प्लांट है अभी इस बार स सेंपल पर हैं बाकी मैक्सिमम जो पौदे हैं उन पौदों की अभी कांचांट जो हम कर रहे हैं वो उसकी ट्रेनिंग के लिए हम जो है कांचांट कर रहे हैं तो आप जैसे देख रहे हैं प्रूनिंग लगातार जारी है इसमें भी हम जो है वही तरीका अपना रहे है कि कोई चोटे अंगल वाली कोई परांच ना हो जो कि सेंटिय लीडर को परहिशान कर रही है और यहां हमने उन जो ट्रेणि हम रखा है और यहां हमने च्गाथ हरा और तो औंब प्लम, प्रून और पर्सीमन ये इन फालों के पौधे जो है बागवान भाई जो मीडियम एलवेशन है या लोग में आपने ओचर्स के साइड है वहां पर लगा सकते हैं या फिर कौने ऐसे खाली पड़े में जहां पर कोई अइसे जगाए जो शेडी है फिर जो है ये प्लांव प्रून या परीमन के पॉदे जो है बागए जा सकते हैं और इसे एक लोर मेरें लोर बैल्ट के अगर बाद कर करें तो चुलाई और 갈 Stre ऑगस्ट में आर्वेस्ट इंग वह इंगा को वहे पैसा उसके बाद अगले अउक्टूबर नॉंबर तक जो वेट करना होता है और यह इंतजार जो है बहुत लंबा हो जाता है और इसमें जो है ऐसे लगता है कि साल में 12 महीने नहीं बलकि 13 महीने हैं इसलिए 13 महीना जो है वो अकसर बागवान भाई जो है वो मार्च और एपरिल को कहते हैं तो ऐसे में से बागवानों के पास एक अच ऑसाहाइगा जब उनकेपास सेपका पैसा नहीं हा रहा इसके इलावा जो लोौर एलिवेशन वाली बैल्स हैं उसमें भी खासकर के उत्रखंड के एरिया है या कश्मीर के निशलिक्षेत्र जो है कश्मीर के साथ जो लगता इलाका जम्मू का है, वह वाला एरिया जो है मेडियम बेल्ट जो है जहां पर 3,500 या 4,000 फीट की हाइट जो है, वहां पर भी स्टोन फूर जो है अजमाया जा सकते हैं, उत्राकंड के बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर ये परसीमन और ये प्लमू, खुमानी, आड़ो, इसके बगीचे लगा जा सकते हैं और अच्छी मार्केटिंग अगर हो, अच्छे समय दे करके अच्छी प्लैनिंग के साथ, अगर आप इसकी बागवानी करते हों, तो आपको अच्छा खासा मुनाफ़ा ये दे सकता है, और इसका एक अच्छा अग्जम्पल जो किया गई कि पहले जो सेब के बगीचे थे, वो बीमारियों से खतम हो गए, और साथ ही साथ, जब स्नो लाइन ऊपर की तरफ खिसकी थानेदार के आसपास में बरफ गिरती है, नीचे वाले क्छित्रों में बरफ नहीं गिरती है, तो ऐसे में उन्हों ने एक बहुत ही अच निचलक शेतर के लोग चैरी में या दूसरे स्टोंफूट्स में कमा पाते हैं, उतना जो है पाकीक शेतर के स्टोंफूट वाले लोग नहीं कमा पाते हैं और इसका ये JO है, एक कारण ये भी है कि वहाँ पर सभी लोग मिल करके, सोच करके, और कुए एक लंबा समय उनको तो इतने लंबे समय में सारी चीजी इजाद हो जाती है तो वहां से ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम इतना जबरदस्त है कि दिन में हर्वेस्टिंग होती है शाम को गाड़ी लोड़ी है सुभए पांच बजे तक दिल्ली की मार्केट में वो गाड़ी लगती है फ्रेश तो अगर अगर दूसरे इलाकों के जो लोग है जो बागवान भाई है वो भी अगर इसी तरह की स्टेजी बना करके लोगों को साथ लेकर के अगर आगे चलते हैं मार्केटिंग का बढ़िया सिस्टम बनाते है तो इसमें जो है खूब अच्छा प्रॉफिट मिलने वाला ह और अभी रोडों की रोड जो है रोडों की हालत भी तिरे तिरे सुधर रही है खास करके अंदर की किनेक्टिविटी अगर उसमें शाहिद ज्यादा टाइम लग सकता है लेकिन जो सिटी तू सिटी स्टेट तू स्टेट जो कनेक्टिविटी है वो ऐसा लग रहा है कि कहीं कहीं 5-7 साल में ये सारी connectivity अच्छी हो जाएगी तो ऐसे में जैसे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे लगभग तयार हो रहा है दो तिन साल में वो तयार हो जाएगा तो ऐसे में दिल्ली से मुंबई जाना बहुत आसान हो जाएगा बहुत जल्दी फूट जाएगा और बाकी की connectivity भी दिल्ली से शिमला की connectivity अच्छी है शिमला से रोडु की connectivity अच्छी हो गई है रामपूर की नौर के लिए रोड अच्छे हो रहे हैं इस तरह से शिर्णगर के लिए रोड बहुत अच्छी हो रहे है एक दो साल का टाइम बाकी बचा है शिर्णगर से भी बहुत तेज अगर हम अपने और्चर्ड में भी तयारी करते हैं कि अब जो है वो जो पहले लगता था कि स्टोन फूट को पहुचाना आसानी होता था मंडी तक जाते जाते वो खराब हो जाता था जिस वज़े से इसकी जो मार्केट है वो अच्छे से डिवेलप नहीं हो पाई थी लेकिन अभी मार्केट डिवेलप हो चुकी है ऐसा हम कह सकते हैं और इसी में इसी कडी के बीच में अगर बागवान भाई आगे आएं इसके उपर विश्वास दिखाएं तो आने वाले पांच साथ साल में उन सभी बागवान भाईयों के पास खूब पैसा आएगा जो लोग इन प्लांट को अपने ओचर्ड में लगाएंगे या फिर नई जमीन देख करके वहां पर ऐसे बगीचे तयार करते हैं तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेट बॉक्स में जरूर बता हैं और पेच को फॉलो करना ना बुले अगर आप यूट्यूब पर ये वीडियो देख सकते हैं तो तुरांट प्ले स्टोर में जाये और आप जो आज ही डाउनलोड करें आपके आ लुपर वीज लाइव क्लास सीस होती है है थे भागवानी के बारे में है लिए जो अब हैमारी अब कर करके आज ही हमारी एप से जूड जाये और आज उन से द३ाले में उन पद पड़ो फिर आगे बेड़ो पड़ो तब तक के लिए नवस्कार जय हिंद जय भागत।